देखिए, ये अजमेर में जो वैशाली नगर का इलाका है, वैशाली नगर में रिलायंस मार्केट है, रिलायंस फ्रेश का जो स्टोर है उसके ठीक सामने एक रेस्टोरेंट है, उसके नीचे।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
ये एक खानाबदोश युवक है, वो यहाँ पर मिला है और इस खानाबदोश युवक की हालत ख़राब बताई जा रही है। हालांकि इसमें कोरोना के लक्षण किसी प्रकार से नहीं है, लेकिन बेहोशी की हालत इसके अंदर दिखाई दिखाई दे रही है। जो मेडिकल की टीम आई है उन्होंने आकर जो जांच की है उस जांच के मुताबिक बेहोशी की हालत में खानाबदोश युवक मिला है। इससे जब और सख्त पूछताछ की गई है तो ये जानकारी भी प्राप्त हुई है कि जब जो रेल म्यूज़ियम है वहाँ से जब एक कोरोना खानाबदोश आया है, एक खानाबदोश में कोरोना पॉजिटिव पाया गया, उसके बाद ये वहाँ से भागकर इधर आ गया था। अभी तक इससे जो पूछताछ हुई है उसके मुताबिक इसने अभी तक ये नहीं बताया है कि आखिरकार ये यहाँ के अलावा और कौन-कौन सी जगह शहर के गया है, क्योंकि फ़िलहाल जो इस खानाबदोश की हालत है वो बेहोशी की हालत में बताया जा रहा है इसको, और इसीलिए अभी तक इससे पूरी पूछताछ नहीं हो पाई है। आ, मेडिकल की टीम जो आई है एक सौ आठ यहाँ पर आई है और उसके बाद जेएलएन अस्पताल इसको लेकर गई है और उसके बाद जब इसकी हालत थोड़ी ठीक होगी तो इसके बाद और पूछताछ होगी और उसके बाद ये पता चल पाएगा कि आखिरकार ये जो खानाबदोश युवक है ये शहर के और कौन-कौन से इलाकों के अंदर घूमा है। अभी तक जो स्थिति है वो ये स्पष्ट नहीं हो पाई है कि आखिरकार ये जो खानाबदोश युवक भाग के रेल म्यूज़ियम से आया है ये और कौन-कौन से इलाकों के अंदर गया है। लेकिन जो प्राथमिक तौर पर अभी जो हमें जानकारी मिली है उसके मुताबिक इस युवक, इस खानाबदोश युवक के बारे में कंट्रोल रूम को सूचना दी गई थी और वहाँ से तुरंत पुलिस ने अपनी मुस्तैदी को दिखाते हुए यहाँ पर जो अजमेर नॉर्थ की जो सीओ हैं डॉक्टर प्रियंका, वो मौके पर पहुँची हैं और उसके साथ में यहाँ के आसपास का जो इलाका है उसको सैनिटाइज़ करवाया गया है, जैसा आपको तस्वीरों में स्पष्ट तौर पर दिखाई दे रहा होगा। और उसके बाद में जब ये खानाबदोश युवक यहाँ पर मिला है तो उसके बाद आसपास के इलाकों के अंदर आ, डर का माहौल है कि आखिरकार जो अलवर गेट का रेल म्यूज़ियम है वहाँ से जो खानाबदोश लोग इधर उधर भाग कर गए हैं वो आखिरकार शहर के किन किन इलाकों में गए होंगे और भी कितने खानाबदोश लोग हैं जो यहाँ पर शहर में इस वक्त मौके मौजूद होंगे। सबसे बड़ी एक जो डर की बात अजमेर वालों को इस वक्त जो लग रहा है और उसको लेकर अजमेर के लोग सवाल भी खड़े कर रहे हैं प्रशासनिक व्यवस्था के ऊपर कि आखिरकार जब रेल म्यूज़ियम के अंदर खानाबदोश लोगों को रखा गया था तो खानाबदोश लोग बाहर कैसे आ गए, शहर के कई इलाकों में कैसे चले गए। सबसे बड़ी बात है, क्या इनकी रेगुलर काउंटिंग नहीं होती थी? जो खाना इनके पास पहुंचता था वो पर्याप्त संख्या में पहुंचता था, लेकिन क्या आ, जब खाना बढ़ता था तो क्या इनकी जो संख्या होती थी खानाबदोश लोगों की, क्या वो पूरी उस वक्त होती थी? इसको लेकर कई तरीके के संशय हैं, कई तरीके के सवाल खड़े हो रहे हैं। शहरवासी लगातार अब प्रशासनिक जो व्यवस्था की गई थी खानाबदोशों को रखने की, उसको लेकर लापरवाही जो प्रशासनिक लापरवाही है उसको लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं, उसको लेकर कई तरीके के आरोप लगा रहे हैं कि आखिरकार इतनी बड़ी कोरोना महामारी के अंदर ये चूक कैसे हो गई और किन अधिकारियों की वजह से ये इतनी बड़ी चूक हुई है कि खानाबदोश लोग शहर के कई इलाकों के अंदर अब दिखाई दे रहे हैं। 16 अप्रैल को MTTV India ने अपने कैमरे के अंदर ये कैद किया था कि जो दौलतबाग के आसपास का जो इलाका है वहाँ पर बहुत सारे खानाबदोश लोग सड़कों के ऊपर मौजूद हैं। उसके बाद हमने शुक्रवार रात को जो रिपोर्ट दिखाई थी जिसमें हमने कहा था कि 8 कोरोना पॉजिटिव खानाबदोश लोग मिले हैं, उसके अंदर भी हमने दिखाया है कि किस तरीके से शहर के कई इलाकों के अंदर खानाबदोश लोग मौजूद हैं। उसके साथ में शनिवार की सुबह यानी कि आज की जो सुबह है उस उस सुबह भी मॉडर्न ब्रिज के नीचे से खानाबदोश लोग मिले हैं जिसको पुलिस ने पकड़ा है और उसके बाद ना उनकी जांच भी की जा रही है, उनको होम शेल्टर किया जाएगा। लेकिन ये लगातार जो खानाबदोश लोग मिल रहे हैं इनको लेकर सवाल अब अजमेर उठाने लग गया है कि आखिरकार प्रशासनिक इतनी प्रशासन की इतनी बड़ी चूक कैसे हुई कि खानाबदोश लोग वहां से शेल्टर होम से निकलकर बाहर शहर में बिखर गए हैं। अभी तक पूरा ये नहीं कहा सकता है कि क्या सारे तमाम खानाबदोश लोगों को आ, आ, कैद कर लिया गया है, उनको अपनी गिरफ्त में ले लिया है। इसके बारे में अभी तक अधिकारी कोई भी अधिकारी पुष्टि करने के लिए तैयार नहीं है। सबसे बड़ी बात है कि नगर निगम अजमेर के जो कर्मचारी और जो अधिकारी इस पूरी जिम्मेदारी में लगे हुए थे उनमें से कोई भी फिलहाल किसी प्रकार का जवाब नहीं दे रहा है, क्योंकि जब से लगातार खानाबदोशों की कोरोना पॉजिटिव की रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके बाद से अधिकारियों के अंदर भी दहशत है। वो खुद इस बात को लेकर अपनी जो उनकी जो चूक इतनी बड़ी चूक हुई है वो और शहरवासी जो सवाल उठा रहे हैं उसको लेकर बहुत सवालों में है कि किस तरीके से आखिरकार अब इन सवालों का जवाब दिया जाए। और उसी के चलते अब कई लोग जब उनसे इस सवालों के ऊपर जवाब तलब कर रहे हैं तो किसी प्रकार से जानकारी फिलहाल निगम के अधिकारी नहीं दे रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से खाना बदोश मिल रहे हैं वो एक बहुत बड़ी प्रशासनिक चूक है, बहुत बड़ी लापरवाही है कोरोना महामारी के दौरान। और अब इसमें सीधे तौर पर सरकार को दखल देना चाहिए कि आखिरकार जो प्रशासनिक लापरवाही हुई है इसके लिए जो जिम्मेदार अधिकारी थे उनकी जवाबदेही तय हो और उसके साथ साथ उनको इस बात के लिए बताया भी जाए, समझाया भी जाए कि किस तरीके की जो लापरवाही उनसे हुई है उसके लिए सरकार सख्त कदम उठाए, उनके ऊपर कड़ी कार्रवाई भी करे। हालांकि MTTV India लगातार शहरवासियों से ये अपील करता है कि आपके आसपास के इलाके में कहीं भी अगर खानाबदोश दिखाई देते हैं तो आप कंट्रोल रूम पर, पुलिस कंट्रोल रूम पर सूचना दे सकते हैं और उसके साथ जो आपका नज़दीकी थाना है उस पर भी आप सूचना दें, जिससे कि तुरंत प्रभाव से खानाबदोश लोगों को गिरफ्त में लिया जाए और उसके साथ में उनके लिए जो होम शेल्टर शहर के बाहर अब तैयार कर दिए हैं वहाँ पर उनको भेजा जाए। जब सुबह रिपोर्ट आई कि दो खानाबदोश लो, जो लोग हैं उनमें कोरोना पॉजिटिव शनिवार सुबह फिर आया है, दो लोग और पाए गए हैं, तो उसके बाद से और उसके बाद जो अलवर गेट के आसपास का इलाका था, रेल म्यूज़ियम के आसपास का इलाका था, उनके आसपास के इलाकों के जो बाशिंदे हैं, जब उनका विरोध शुरू हुआ कि आखिरकार रिहायशी इलाकों के अंदर क्यों शेल्टर होम को बनाया गया, क्यों इन खानाबदोश लोगों को रखा गया, तो उसके बाद प्रशासनिक अमले के अंदर इस बात, इस सवाल के ऊपर मंथन हुआ और उसके बाद ये फैसला किया गया कि इन खानाबदोश युवकों को, लोगों को शहर से बाहर रखा जाएगा, जिसके लिए भगवंत यूनिवर्सिटी को चिन्हित किया गया है जो चाचियावास में स्थित है और वहाँ पर अब इन खानाबदोश लोगों को शिफ्ट करने की तैयारियाँ शुरू हो गई है। उसके साथ में अब जहाँ, जहाँ से भी, जहाँ से भी सूचनाएँ लगातार प्रशासन को मिलेगी, पुलिस को मिलेगी, तो खानाबदोश लोगों को यहाँ से उठाकर सीधे जो होम शेल्टर शहर के बाहर बनाए गए वहाँ पर शिफ्ट किया जाएगा।
में इंफॉर्मेशन दी गई थी क्रिश्चियनगंज थाने के ज़रिए, ये क्या कहते हैं यहाँ इनको इसको रोका था, तो ये हमने इससे पता करा तो ये क्या कहते हैं इसका नाम क्या है जी? पप्पू सन ऑफ मंगल, एज उन्नीस साल। ये क्या कहते हैं बीस दिन पहले अजमेर आया था केरला से और इसको बस स्टॉप से क्या कहते हैं म्यूज़ियम में, रेलवे म्यूज़ियम पहुँचाया गया था, जिससे ये तीन दिन पहले वहाँ से फ़रार हो गया। यहाँ पे एक पॉजिटिव केस आया था, उसके बाद ये फ़रार हो गया था। तो इसको आज यहाँ पुलिस ने इसको यहाँ पे रोका और कंट्रोल रूम इंफॉर्मेशन दी। उसके बाद मेडिकल टीम यहाँ आई और इसका चेकअप करके इसको एम्बुलेंस के ज़रिए हॉस्पिटल भेजा गया।
तो तीन दिन ये वहाँ से फरार हुआ तो कहाँ घुमा होगा, क्या कुछ पता है?
वो कुछ बताने की स्थिति में नहीं था, और बेहोशी की हालत में कुछ बता रहा था, कुछ नहीं बता रहा था।
चेकअप में किसी तरह के सिम्टम्स?
नहीं, अभी तो कोई नहीं है, थर्टी सेवन पॉइंट एट के करीब उसको टेम्परेचर है, बाकी तो नॉर्मल कंडीशन में।
आपका नाम बता दें।
डॉक्टर शोएब अहमद।